बुढ़ापे को ऐसे बनाएं सुखमय, पचास वर्ष से अधिक उम्र वाले जरूर सुनें। नंबर एक, अपने स्वयं के स्थायी स्थान पर रहें ताकि स्वतंत्र जीवन जीने का आनंद ले सकें। नंबर दो, अपना बैंक बैलेंस और भौतिक संपत्ति अपने पास रखें, अति प्रेम में पड़कर किसी के नाम करने की ना सोचें। नंबर तीन, अपनी संतानों के जीवन में दखल अंदाजी ना करें, उन्हें अपने तरीके से अपना जीवन जीने दें और आप अपने तरीके से अपना जीवन जिएं। नंबर चार, अपने बच्चों के इस वादे पर निर्भर ना रहें कि वो वृद्धावस्था में आपकी सेवा करेंगे, क्योंकि समय बदलने के साथ उनकी प्राथमिकता भी बदल जाती है और कभी-कभी चाहते हुए भी वे कुछ नहीं कर पाते। नंबर पाँच, किसी के साथ अपनी तुलना ना करें और ना ही किसी से कोई उम्मीद रखें। नंबर छः, उन लोगों को अपने मित्र समूह में शामिल रखें जो आपके जीवन को प्रसन्न देखना चाहते हैं, यानी सच्चे हितैषी हों। नंबर सात, अपनी वृद्धावस्था को आधार बनाकर किसी से सेवा करवाने, सम्मान पाने का प्रयास कभी ना करें। नंबर आठ, लोगों की बातें सुनें लेकिन अपने स्वतंत्र विचारों के आधार पर निर्णय लें। नंबर नौ, प्रार्थना करें लेकिन भीख ना मांगें, यहाँ तक कि भगवान से भी नहीं। अगर भगवान से कुछ मांगें तो सिर्फ माफ़ी और हिम्मत। नंबर दस, अपने स्वास्थ्य का स्वयं ध्यान रखें। चिकित्सीय परीक्षण के अलावा अपने आर्थिक सामर्थ्य अनुसार अच्छा पौष्टिक भोजन खाएं और यथासंभव अपना काम अपने हाथों से करें। छोटे कष्टों पर ध्यान ना दें। उम्र के साथ छोटी मोटी शारीरिक परेशानियां चलती रहती हैं। नंबर ग्यारह, अपने जीवन को उल्लास से जीने का प्रयत्न करें। खुद को प्रसन्न रखने की कोशिश करें और दूसरों को भी प्रसन्न रखें। नंबर बारह, किसी भी टकराव को टालें एवं तनाव रहित जीवन जिएं। नंबर तेरह, प्रतिवर्ष जीवन साथी के साथ भ्रमण या छोटी यात्रा पर एक या अधिक बार अवश्य जाएं। इससे आपका जीने का नज़रिया बदलेगा। नंबर चौदह, जीवन में स्थायी कुछ भी नहीं है, चिंताएं भी नहीं, इस बात का विश्वास करें। नंबर पंद्रह, अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों को रिटायरमेंट तक पूरा कर लें। याद रखें, जब तक आप अपने लिए जीना शुरू नहीं करते हैं तब तक आप जीवित नहीं हैं। सुखमय जीवन की शुभकामनाएं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।